सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो हमारे जितने भी प्यारे स्टूडेंट जो बीएसएफ ट्रेड्समैन की नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, दोस्तों आप लोगों के लिए आज बड़ी खुशखबरी लेकर आए हैं। और दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी भी देने वाले हैं। समझ गए दोस्तों, बीएसएफ ट्रेड्समैन के एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट से रिलेटेड, चाहे वह एनएसक्यूएफ लेवल का सर्टिफिकेट लेवल वन हो या फिर जनरल एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो वाशरमैन के लिए, समझ गए, बार्बर के लिए, कोबलर के लिए, टेलर के लिए या सफाई वाला के लिए। तो आज हम बड़ी जानकारी आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, नई भर्ती बड़ी खबर, तैयार हो जाओ, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। अब बीएसएफ में अब, अब बीएसएफ में अब क्या क्या होगा, बदलाव हुआ, क्या हुआ, तो सारी चीजें इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो दोस्तों यदि आप लोग बीएसएफ ट्रेड्समैन की नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं तो इस चैनल पे आप लोगों को आने वाले समय में बीएसएफ ट्रेड्समैन के सारे कोर्स आपको मिल जाएंगे, मॉक टेस्ट, पीडीएफ नोट, सारे जो पिछले बार और उससे पिछले बार जो स्टूडेंटों ने तैयारी करके सिलेक्शन लिया सत्ताईस अट्ठासी पोस्ट में, उन्होंने आज जो मुझे जानकारी दी बीएसएफ ट्रेड्समैन की नई भर्ती से रिलेटेड, वह मैं आज आप लोगों के सामने बताने वाला हूं। तो बने रहिए इस वीडियो में। और या मैं आप लोगों से बस एक ही चीज बोलूंगा कि प्लीज दोस्तों, यदि आप लोग नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, नई भर्ती जो फरवरी में आने वाली है, समझ गए, और जो ऑफिशियल जो अपडेट हमें जो वहां से स्टूडेंट के द्वारा जो जानकारी मिली थी कि आठ दो दो हज़ार तेईस से ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो जाएगा और नोटिफिकेशन भी उसी के आसपास आ जाएंगे, समझ गए दोस्तों। तो आठ फरवरी जो है वह टेंटेटिव डेट है। और एक चीज बता दें कि भाई, एक चीज आप लोग ध्यान से देख लीजिए, ये है रोजगार मेला, बीएसएफ ट्रेड्समैन का जो इक्कीस सौ अंठावन पोस्ट है जिसका उनतीस जनवरी को रोजगार मेला होने वाला है। देखिए इस भर्ती को मिशन रिक्रूटमेंट के तहत रखा गया है, देख लीजिए मिशन, समझ गए, बीएसएफ ट्रेड्समैन की जो भर्ती अभी इक्कीस सौ अंठावन पोस्ट जिसका भी रोजगार मेला लगने वाला है, मिशन रिक्रूटमेंट फास्ट प्रोसेस, समझ गए आप लोग देख लीजिए एक बार, यहाँ पर लिखा है मिशन रिक्रूटमेंट ऑफिसर ऑफिसर देखिए यहाँ पर चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को ये नोटिफिकेशन है रोजगार मेला का, जो उनतीस जनवरी को होने वाला है। और मिशन रिक्रूटमेंट है, मिशन मोड में है, क्योंकि नई भर्ती जो है वो पीछे तैयार है। तो चलिए आज जानते हैं सारी चीजें इस वीडियो में, हम आपको एक एक चीज बताएंगे भर्ती से रिलेटेड। बस आप लोग बने रहिए, क्योंकि भाई जानकार बनिएगा तभी जाके सिलेक्शन ले पाइएगा। यदि जानकार नहीं बनिएगा तो जानकारी के अभाव में physical pass, exam pass, medical pass, document pass, सब कुछ पास और ट्रेनिंग से वापस कर दिया जाएगा। जी हाँ, ट्रेनिंग से वापस होंगे यदि गलती करेंगे तो। तो चलिए सबसे पहले यहां पर हम बात कर लेंगे किसको लेकर, तो ये जो दोस्तों आप लोगों का यहां पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, इसको लेकर, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को लेकर बात को समझिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट में काफी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी धराधर ये क्या बनवा रहे हैं, एनएसक्यूएफ लेवल वन का सर्टिफिकेट। बात को समझिएगा, जो डालेंगे किसमें, कुक में, वाटर कैरियर में, समझ गए, और यहां पर किसमें डालेंगे, वेटर में। इन तीन पोस्ट में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट एनएसक्यूएफ लेवल जो एनएसडीसी से मान्यता प्राप्त होना चाहिए वहां से मांगा जाता है, समझ गए। अब स्टूडेंट भी बोलते हैं क्या रे सर जी इतना अभी भर्ती आने वाली है और इस बार तो हमने आप लोगों को बताया था कि बिना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा तो आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा, वो तो होगा ही। अब काफी सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि अरे सर जी एक से दो महीना के अंदर में हम ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कैसे बनवाए, समझ गए। तो दोस्तों ये बीएसएफ वालों की गलती नहीं है, ये आपकी गलती है, समझ गए। एनएसक्यूएफ लेवल का सर्टिफिकेट यदि आपसे मांगा गया तो कोई पहले अनाउंसमेंट नहीं करता बीएसएफ कि नई भर्ती जो आ रही है उसमें हम एनएसक्यूएफ लेवल सर्टिफिकेट मांगेंगे। बस बीएसएफ ने देखा कि हम एक बार एनएसक्यूएफ लेवल वन का सर्टिफिकेट लगवाएंगे कुक में, जिसके पास होगा वही स्टूडेंट आएंगे। अब हम हम नहीं बनाए हैं, अरे एनएसक्यूएफ लेवल मांग गया, मांगा चलो बनवाते हैं। अब वह क्या कर रहे हैं, कम समय में डुप्लीकेट बनवा रहे हैं। तो जो भी अभ्यर्थी डुप्लीकेट एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बिना कोर्स किए हुए पाँच सौ, हजार, पंद्रह सौ, दो हजार, चार हजार, पाँच हजार में कहीं पर बनवा रहे हो भाई, तो हमें पता है इस वीडियो जब हम ये बोल रहे हैं तो जो बनाने वाले हैं उनको बहुत तकलीफ हो रहा होगा, लेकिन सच्चाई यही है, बनवाओगे भाई एक ट्रेनिंग से वापस कर दिए जाओगे, इतना समझ लो। क्योंकि बीएसएफ ट्रेड्समैन में एनएसक्यूएफ लेवल वन सर्टिफिकेट को लेकर बहुत खींचातानी चल रही है, इक्कीस सौ अंठावन पोस्ट की जो भर्ती है इसमें, इसीलिए बीएसएफ कड़क हो रहा है, टाइट हो रहा है। तो भाई अगली भर्ती में डुप्लीकेट एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मत बनवाना, यदि कोर्स कर लो, कोर्स कर लो, जो भी स्टूडेंट है जितने भी एनएसक्यूएफ लेवल का कोर्स करो। लेकिन एक चीज और बता देते हैं, अब हम क्यों बोल रहे हैं कोर्स करने के लिए, अब आप लोग बोलेगा अरे कोर्स करेंगे और भर्ती तो गए चला जाएगा तो कोर्स करके क्या फायदा। नहीं दोस्तों, इस बात को ध्यान रखिएगा कि हम क्यों आप लोगों को बोले हैं कोर्स करने के लिए। तो इसीलिए दोस्तों एनएसक्यूएफ लेवल वन का सर्टिफिकेट जो फर्जी वाला अभी चल रहा है, धराधर फर्जी वाला चल रहा है, तो भाई उनसे बच के रहना, समझ गए। आप जब आप डुप्लीकेट बना के चले जाओगे, लेकिन हम क्या बोले कि ट्रेनिंग से वापस कर दिए जाओगे, इसीलिए डुप्लीकेट काम नहीं करना है। नहीं आपका एनएसक्यूएफ यदि बन रहा है नई भर्ती के लिए तो एक जनरल बनवा लीजिए, जनरल में कोई दिक्कत नहीं है, सफाई वाला का बनवा लीजिए, टेलर का बनवा लीजिए, बार्बर का बनवा लीजिए, वाशरमैन का बनवा लीजिए, कोबलर का बनवा लीजिए। नहीं बन रहा है एनएसक्यूएफ लेवल वन का तो इतना जल्दी में नहीं बनवाना है, बिना कोर्स किए हुए, बिना रजिस्ट्रेशन किए हुए एनएसडीसी में नहीं बनवाना है, नहीं तो बाद में पछताइएगा। हम बता रहे हैं। अब हमने आप लोगों को बताया इस वीडियो में।
कि कोर्स कीजिए, तो आप लोग बोलिएगा अरे कोर्स क्यों करें जब भर्ती आएगी, कोर्स तो हमारा दो से तीन चार पांच महीने का है, भर्ती चली जाएगी तो हम कोर्स करके क्या फायदा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने क्या लिखा है, जरा पर यहाँ पर आप लोग गौर कीजिए, यहाँ पर आप लोग गौर कीजिए दोस्तों, बीएसएफ में अब, बीएसएफ में अब, बीएसएफ में अब क्या, आप लोग भी बोलिएगा कि सर जी यहाँ पर आप लिखें कि बीएसएफ में अब क्या। तो दोस्तों हम आप लोगों को सूचना दे दे और खुशखबरी दे दे दोस्तों आप लोगों को कि अब बीएसएफ में हर साल भर्ती आएगी। शेड्यूल तय है, 2025 में भी आपको भर्ती देखने को मिलेगी, 26 में भी देखने को मिलेगी, 27 में भी देखने को मिलेगी। हमने आप लोगों को कई बार बताया है बीएसएफ में हर साल एक या दो भर्ती आपको देखने को मिलेगी, समझ गए, एक या दो। अब ये हर साल क्यों देखने को मिलेगी ये भी बता देते हैं कि बीएसएफ ट्रेड्समैन में जितने भी स्टूडेंट जाते हैं, समझ गए, जब उनका सिलेक्शन किसी और में हो जाता है, जैसे एसएससी जीडी हो गया या किसी और में, तो, तो उसमें चले जाते हैं, इसका जो पोस्ट है वह खाली रह जाता है। और बता दें कि जब आप बीएसएफ ट्रेड्समैन में जॉब करोगे, अच्छे तरीके से जॉब करोगे, पांच साल के बाद आपका प्रमोशन कर दिया जाता है जीडी में, समझ के दोस्तों, जीडी में कभी-कभी एग्जाम भी लिया जाता है, कभी-कभी प्रमोशनल के लिए एग्जाम भी लिया जाता है, लेकिन कम चांस रहता है कि आपको एग्जाम ले, समझ गए दोस्तों। बहुत सारे स्टूडेंट ने हमें बताया कि सर जी जहां पर हम जॉब कर रहे हैं, यहां पर हमें बताया जा रहा है कि ट्रेड्समैन में पांच साल यदि तुम जॉब कर लोगे अच्छे तरीके से तो तुमको हम कांस्टेबल जीडी में प्रमोशन हो जाता है, समझ गए दोस्तों। तो इसीलिए दोस्तों काफी सारे पोस्ट खाली रह जाते हैं, किसमें किसमें रह जाते हैं, तो बीएसएफ ट्रेड्समैन में। इसीलिए दोस्तों बीएसएफ ने तय किया है कि हम हर साल भर्ती लेकर आए, और ये आप लोगों का बीएसएफ एक नोटिस नहीं जारी करेगा कि हम हर साल भर्ती लेकर आएंगे। जो हमें सूचना मिली है स्टूडेंट के द्वारा, जो हमारे स्टूडेंट अभी जॉब कर रहे हैं, समझ गए, बिहार में जॉब कर रहे हैं बीएसएफ में, ट्रेड्समैन में, राजस्थान में जॉब कर रहे हैं, हरियाणा में जॉब कर रहे हैं, समझ गए, इसके बाद वेस्ट बंगाल में है, बिहार के किशनगंज, जहां जहां भी है, लगभग हमारे 20 से 25 स्टूडेंट सत्ताईस अठासी पोस्ट वाले जॉब कर रहे हैं। जब मैंने शुरू किया था चैनल और बीएसएफ ट्रेड्समैन को अच्छे तरीके से बच्चों को पढ़ाया था, उन्होंने हमें बताया कि सर जी अब हर साल भर्ती आएगी, चाहे 2000 आए चाहे 2500, लेकिन दोस्तों इस बार दो पच्चीस सौ प्लस पोस्ट की आप लोगों को भर्ती देखने को मिलेगी। तो नई भर्ती वाले जितने भी स्टूडेंट हैं, समझ गए, तैयार हो जाइए। और हमने जो आप लोगों को बोला है कि एनएसक्यूएफ लेवल का कोर्स कीजिए, इसलिए बोले हैं कि मान के चलिए यदि आप 2000, ये आप मान के चलिए दोस्तों, यदि मान के चलते हैं हम कि 2024 की भर्ती में आप नहीं अप्लाई कर सकते हैं कुक में, वाटर के लिए वाशरमैन में डाल दीजिएगा, बार्बर में डाल दीजिएगा, समझ गए, स्वीपर में डाल दीजिएगा। और जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए तो जब 2025 में नई भर्ती आए या 2024 में फिर दूसरी भर्ती आए तो उसमें आप कुक में डाल दीजिएगा। यदि इसमें हो गया तो हो गया, नहीं तो आपका तो एनएसक्यूएफ लेवल का वन का सर्टिफिकेट भी बन के तैयार होगा, तब तो कोई नहीं छांटेगा आपको। इसीलिए एनएसक्यूएफ लेवल एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को आप अच्छे तरीके से बनवा लीजिए। कैसे बनवाना है हम इस चैनल पर वीडियो बना दिए हैं, यदि नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के लास्ट में आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा। एनएसक्यूएफ लेवल वन का सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है, धांधली से बचे, पैसा ठगने वाले से बचे। मुझे पता है कि मेरे ऊपर वीडियो बनेगा अभी, ये, ये बता रहा है, ये बता रहा है, लेकिन मैं बताता हूँ कि भाई एनएसक्यूएफ लेवल वन का सर्टिफिकेट एक या दो दिन में यदि आपको मिल रहा है तो फर्जी है। यदि आप सिलेक्शन ले भी लोगे तो भाई जॉब से वापस कर दिए जाओगे, इतना ध्यान रखना। और BSF Tradesman की नई भर्ती आपको फरवरी में आठ फरवरी तक देखने को मिल जाएगी, हो सकता है उससे आगे भी चला जाए, लेकिन दो चार दिन, लेकिन भाई आठ फरवरी का डेट है। और यहाँ पर देखिए रोजगार मेला का नोटिस है और देखिए यहाँ पर मिशन रिक्रूटमेंट है, इसलिए मिशन रिक्रूटमेंट है, आगे नई भर्ती आने वाली है, फरवरी में नई भर्ती आएगी। और इस बार जो सूचना हमें आज मिली है कि भाई पहले सीबीटी होगा, समझ गए दोस्तों, पहले क्या होगा, जो सूचना मिली है कि इस बार BSF Tradesman में पहले एग्जाम होगा, समझ गए, और एग्जाम का लेवल इस बार अप किया जाएगा, अप मतलब एग्जाम का लेवल बढ़ाया जाएगा, समझ गए दोस्तों। पहले एग्जाम होगा, एग्जाम का लेवल अप किया जाएगा, एग्जाम का लेवल बढ़ाया जाएगा। इसके बाद आप लोगों का जो बच्चे एग्जाम में क्वालिफाई होंगे, छह से सात गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए, ट्रेड टेस्ट के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और इनके बाद ट्रेड जो हो, हो जाएंगे उनका यहाँ पर मेडिकल होगा। तो दोस्तों इस बार बदलाव है, लेकिन ये जो है कम चांस है, आने दीजिए नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन आठ दो दो हजार तेईस तक आ सकता है, समझ गए दोस्तों। जो हमें स्टूडेंट बताया है, जो जॉब कर रहे हैं, उन्होंने हमें बताया है कि आठ दो दो हजार तेईस तक ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो सकता है गुरुजी, समझ गए दोस्तों। तो तैयारी में लगे रहिए और एनएसक्यूएफ लेवल का जो फर्जी सर्टिफिकेट है उनसे बचिए, हम आप लोगों को बार बार बता, बता रहे हैं। और, और एक चीज और बता दें कि बीएसएफ में अब हर साल क्या होगा, हर साल आप लोगों को नई भर्ती देखने को मिलेगी। इस वीडियो को सेव कर लीजिए, 2024 में आएगी, 25 में आएगी, 26 में आएगी, 27 में आएगी, हर साल आपको BSF Tradesman अब नई भर्ती देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यही थी आज की सूचना, तैयार हो जाइए, सभी तैयार रहिए, बहुत जल्द हम लोग क्लास शुरू करने वाले हैं इसी चैनल पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।